Hello friends, welcome to The Point Solution. कैसे हो आप सब? सो रेलवे dfccil 2023 के रिक्रूटमेंट में आज का जो हमारा टॉपिक है ये हिस्ट्री ऑफ indian railway से जो इंपॉर्टेंट प्रोडक्शन यूनिट्स हैं उनके बारे में है। मीन्स यहाँ पे हम लोग महत्वपूर्ण रेल कारखाने और जो locomotive वर्क्स हैं उनके बारे में देखने वाले हैं। जैसे आपका इंटीग्रल कोच फैक्ट्री हो गया, चितरंजन locomotive वर्क्स हो गया, rail wheel plant, Banaras locomotive works, rail wheel factory core, rail coach factory हो गया। तो इन सब के बारे में हम लोग बस एक नज़र में देखेंगे कि इनकी स्थापना कब हुई थी और ये हैं कहाँ पर, और इनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट जो फैक्ट्स हैं जो हो सकता है कि आपको एग्जाम में पूछे, ठीक है, इन पे क्वेश्चंस बने। सो ये सब चीज़ें हम लोग थोड़ा-थोड़ा चर्चा करेंगे। सो चलिए फिर मूव करते हैं आज के पहले रेल कारखाने या फिर जो locomotive वर्क्स हैं उस पर। तो पहले नंबर पे हम लोग बात कर लेते हैं चितरंजन locomotive वर्क्स का, ठीक है। ये indian railway की एक प्रोडक्शन यूनिट है चितरंजन locomotive वर्क्स। कब इसकी स्थापना होती है? सो काफ़ी ईजी इसको याद रखना, 26 जनवरी 1950, ठीक है। जिस दिन हमारा देश गणतंत्र हुआ उसी दिन ये स्टेब्लिश होता है। सो काफ़ी ईजी होगा याद करना। चितरंजन locomotive वर्क्स कहाँ पर स्थित है? सो ये आपका पश्चिम बंगाल के आसनसोल सदर सब डिवीजन में चितरंजन में स्थित है। तो ऐसा तो पूछेगा नहीं कि चितरंजन में ही, क्योंकि ऑप्शन में होगा तो ये तो आराम से पता चल जाएगा चितरंजन locomotive वर्क्स कहाँ पे है, चितरंजन में। अगर आपसे पश्चिम बंगाल या आसनसोल ऑप्शन में देता है तो आपको ये याद रखना है कि ये पश्चिम बंगाल के आसनसोल में है, राइट। चितरंजन locomotive वर्क्स कब बना और इसका नाम कैसे पड़ा? सो देखिए, चितरंजन locomotive वर्क्स का नाम महान स्वतंत्रता सेनानी, नेता और राजनेता देशबंधु चितरंजन दास के नाम पर रखा गया है। ये मैंने आपको, अ, जो प्रैक्टिस सेट है उसमें कराया था। बाकी यहाँ पे जो इसकी आधारशिला रखी गई थी ये 1948 में एक चीफ इंजीनियर थे श्री एम गणपति, इनके नेतृत्व में इसकी आधारशिला रखी गई थी, जिसको पहले लोको वेल्डिंग फैक्ट्री के नाम से जाना जाता था, ठीक है। लोको वेल्डिंग फैक्ट्री के नाम से इसको पहले जाना जाता था, लेकिन बाद में इसको चितरंजन locomotive वर्क्स कर दिया गया। यहाँ पे आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि, अ, ये जो आपका है 1948 में इसकी आधारशिला रखी गई और 2 साल बाद 26 जनवरी 1950 को इसकी एस्टेब्लिशमेंट हो जाती है, राइट। आगे अगर हम बात करें तो चितरंजन locomotive वर्क्स CLW में बने जो रेल इंजन है उनके बारे में, सो यहाँ पे हल्का सा बस हम देखते हैं कि 26 जनवरी 1950 को जब राष्ट्र ने अपने संविधान की स्थापना करते हुए गणराज्य की स्थापना की थी, ठीक उसी समय बंगाल के एक छोटे से गांव में देशबंधु चितरंजन दास की पत्नी श्रीमती बसंती देवी द्वारा इस लोकोमोटिव वेल्डिंग फैक्ट्री का प्रथम उत्पादन कार्य का शुभारंभ किया गया। प्रथम दिन से ही राष्ट्र निर्माण के लिए उत्साहित एवं समर्पित इस संस्था द्वारा शुरुआत के 280 दिनों में 1 नवंबर 1950 को देशबंधु नाम के पहले स्टीम इंजन का अनावरण किया गया, ठीक है। इससे पहले भी जो हुए थे वो अंग्रेजों द्वारा हुए थे, लेकिन अगर भारत से पूछे सो पहले जो यहाँ पे बताया जा रहा है कि पहला यहाँ पे देशबंधु नाम के पहले स्टीम इंजन का अनावरण किया गया, ठीक है। तो पहला स्टीम इंजन अगर बात करें तो ये देशबंधु नाम था, ठीक है। देशबंधु भारत के द्वारा बनाया गया, ठीक है, या फिर चितरंजन locomotive वर्क्स में बनाया गया। देशबंधु नाम के पहले स्टीम इंजन का अनावरण किया गया। इस स्टीम रेल इंजन को भारत के राष्ट्रपति श्री राजेंद्र प्रसाद द्वारा राष्ट्र की सेवा के लिए समर्पित किया गया था। उसी दिन इस फैक्ट्री का नाम बदल करके प्रसिद्ध देशभक्त और समाजसेवी श्री देशबंधु चितरंजन दास के नाम पर चितरंजन रेल इंजन कारखाना या फिर चितरंजन locomotive वर्क्स रखा गया, ठीक है। सो कब रखा गया? 1 नवंबर 1950 को, राइट। और पहला स्टीम इंजन का नाम क्या था? सुदेश बंधु, ठीक है, ये आपको याद रखना है। आगे अगर हम लोग बात करें तो चितरंजन locomotive works CLW में कब, कौन सा और कितना रेल इंजन बना? सो सीएलडब्ल्यू एक ऐसा कारखाना है जो समय के साथ साथ भारत के गणराज्य की तरह मजबूत और प्रगतिशील संस्थान बनकर उभरा है। 26 जनवरी 1950 से आरंभ चितरंजन locomotive वर्क्स की शुरुआती उत्पाद स्टीम लोकोमोटिव था, ठीक है। पहले स्टार्टिंग में अगर हम बात करें 26 जनवरी 1950 से लेकर के कब तक, बहत्तर तक अगर हम बात करें सो स्टीम लोकोमोटिव बनता था। 1950 से उन्नीस सौ बहत्तर के बीच चितरंजन locomotive वर्क्स ने दो हज़ार तीन सौ इक्यावन स्टीम लोकोमोटिव की कुल संख्या निकाली। उन्नीस सौ बहत्तर में निर्मित अंतिम स्टीम इंजन को चिन्हित करने के लिए यहीं पर बने देशबंधु लोको पार्क में, कहाँ पे? देशबंधु लोको पार्क में अंतिम सितारा नाम के इस अंतिम स्टीम इंजन को गर्व से संरक्षित किया गया, ठीक है। सो उन्नीस सौ बहत्तर में जो स्टीम इंजन बनाए जा रहे थे, स्टीम लोकोमोटिव बनाए जा रहे थे, इनको बंद कर दिया गया और अंतिम स्टीम इंजन को अगर हम बात करें तो इसको चिन्हित करने के लिए देशबंधु लोको पार्क में अंतिम सितारा नाम के इस अंतिम स्टीम इंजन को गर्व से संरक्षित कर दिया गया, ठीक है। क्या नाम था उसका? अंतिम सितारा, जो अंतिम स्टीम इंजन है, इसको दो उन्नीस सौ बहत्तर में फिर बंद कर दिया गया, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो चितरंजन locomotive वर्क्स में बना डीजल इंजन और इलेक्ट्रिक इंजन। इसके बाद डीजल इंजन और इलेक्ट्रिक इंजन अस्तित्व में आए। सो चितरंजन locomotive वर्कशॉप में उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ तिरानवे तक सीएलडब्ल्यू ने 842 डीजल इंजनों का उत्पादन किया और 1961 से मार्च 2020 तक का देखिए डाटा है, कुल 7212 विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रिक इंजनों का उत्पादन किया गया, ठीक है। सो ये इसकी वेबसाइट में मार्च 2020 तक का यहाँ पे डाटा लिखा गया था कि 7212 विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रिक इंजनों का उत्पादन किया गया। सो ये 1961 से ही बनना शुरू हो गया था। अगर यहाँ पे आपसे पूछे कि जो इलेक्ट्रिक इंजन थे ये कब से बनना शुरू हो गए थे, सो 1961 से, ठीक है, बनना शुरू हो गए थे। यहाँ पे देखिए चितरंजन locomotive work सीएलडब्ल्यू में बना पहला डीसी एसी लोको इंजन, ठीक है, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन होता है। सो 14 अक्टूबर 1961 को पहले W C M five D C electric loco, जिसका नाम क्या था, लोकमान्य। इसके बाद 16 नवंबर उन्नीस को पहला W A G first A C electric loco Vidhan, ठीक है, इसका निर्माण किया गया। तो यहाँ पे एक बार फिर से देख लीजिए इसको, इसको आप लोगों को याद रखना है कि पहला अगर हम लोग बात करें तो 14 अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को पहले W C M five D C electric loco, जिसका क्या नाम था, लोकमान्य। इसके बाद 16 नवंबर उन्नीस सौ तिरसठ को पहला W A G WAG first A C electric loco, जिसका नाम था विधान, इसका निर्माण किया गया। तो अगर आपसे पूछे पहला डीसी रेल इंजन कब बनाया गया, सो 1961 में, 14 अक्टूबर 1961 को ये बनाया गया, जिसका नाम क्या था, लोकमान्य, ठीक है, ये मैंने कराया भी शायद। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें तो पहला एसी इलेक्ट्रिक जो इंजन था, ठीक है, लोकोमोटिव की बात करी जा रही है, इंजन की बात करी जा रही है, तो ये कौन था, विधान था, ठीक है, ये उन्नीस सौ तिरसठ में, ठीक दो साल बाद। तो इकसठ आपको याद रखना है, तिरसठ आपको याद रखना है, उसके बाद आपको याद रखना है सिक्सटी एट, अड़सठ, कि आगे चलकर 6 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ में पहला डीजी हाइड्रो इलेक्ट्रिक सेंटर इंद्रप्रस्थ का निर्माण किया गया था, ठीक है। इंद्रप्रस्थ का निर्माण अड़सठ में होता है और पहले एसी इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव का निर्माण तिरसठ में होता है और डीसी रेल इंजन का निर्माण उन्नीस सौ इकसठ में होता है, ठीक है। इकसठ, तिरसठ और अड़सठ, ये सब कहाँ पे हो रहे हैं, चितरंजन locomotive वर्क्स में हो रहे हैं, राइट।
आगे देखते हैं कि चितरंजन locomotive work सीएलडब्ल्यू को मिले पुरस्कार और रिवार्ड। अगर अभी की बात करें हम लोग तो सीएलडब्ल्यू को वर्ष 2021-22 के लिए आईसीएफ के साथ आईआर indian railway की सर्वश्रेष्ठ उत्पादन इकाई घोषित किया गया, ठीक है। सो 2021-22 में जो आईसीएफ आईसीएफ ठीक है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, उसके साथ साथ ये जो आपका है चितरंजन locomotive वर्क्स, इसको indian railway की सर्वश्रेष्ठ उत्पादन इकाई घोषित किया गया था। और 28 मई 2022 को भुवनेश्वर में वार्षिक पुरस्कार समारोह के दौरान माननीय एम आर श्री अश्विनी वैष्णव द्वारा सर्वश्रेष्ठ उत्पादन इकाई शील्ड भी प्रदान किया गया, ठीक है। सो 28 मई 2022 की ये बात है। यहाँ पे एक पुरस्कार समारोह के दौरान माननीय एम आर श्री अश्विनी वैष्णव, ठीक है, जो रेल मंत्री अपने हैं, उनके द्वारा सर्वश्रेष्ठ उत्पादन इकाई शील्ड प्रदान किया गया था। आगे अगर अगर हम लोग बात करें तो वित्तीय वर्ष 2019-20 में 431 इलेक्ट्रिक इंजनों के उत्पादन के लिए सीएलडब्ल्यू ने लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करके एक बार फिर इतिहास का एक और पन्ना लिख दिया, ठीक है। सो यहाँ पे सबसे अधिक 431, 19-20 की बात हो रही है, इलेक्ट्रिक इंजनों के उत्पादन के लिए सीएलडब्ल्यू ने लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कर एक बार फिर इतिहास का एक और पन्ना लिख दिया। देखिए ये ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ 19-20 की बात हो रही है, इसके बाद यहाँ पे लॉकडाउन लग गया था, ठीक है, कोरोना काल जब चल रहा था तो वहाँ पे कम हो गया था इसकी संख्या, ठीक है। उसके बाद भी 2021 से 2022 का डाटा इन्होंने नहीं दिया था, ठीक है, 22 या अभी जो 2023 चल रहा है उसका डाटा नहीं दिया था, लेकिन यहाँ फिलहाल 2019-20 में इन्होंने इतने 431 इलेक्ट्रिक इंजनों की उत्पादन कर यहाँ पे लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करा करके एक बार फिर से इतिहास के पन्ना में अपना नाम दर्ज कराया, राइट। अब अगला हम लोग देख लेते हैं जो प्रोडक्शन यूनिट है पटियाला locomotive वर्क्स, ठीक है। पटियाला locomotive वर्क्स के बारे में अगर हम लोग बात करें सो पी एल डब्ल्यू पटियाला भारतीय रेलवे की पूर्ण स्वामित्व वाली उत्पादन इकाई है, जिसे ए एल को, ठीक है, एल को डीजल इंजन के उच्च परिशुद्धता, रख रखाव, स्पेयर्स, स्पेयर्स का मतलब यहाँ पे जो कुलपुर्जे होते हैं, ठीक है, कलपुर्जे होते हैं, इनकी बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी में डीजल कंपोनेंट वर्क्स DCW के रूप में स्थापित किया गया। सो कब होती है इसकी स्थापना? जो पटियाला locomotive वर्क्स है इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ इक्यासी में, ठीक है। अब यहाँ पे नाम ही है पटियाला locomotive वर्क्स, तो बताने की तो ज़रूरत है नहीं कि कहाँ पे ये पड़ेगा। सो पटियाला में, राइट। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें सो ये, ये किसके लिए बनाया गया था? सो डीजल इंजनों के उच्च परिशुद्धता, रख रखाव, स्पेयर्स जो कलपुर्जे होते हैं, इनकी बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी में डीजल कंपोनेंट वर्क्स नाम से, ठीक है। पहले इसका क्या नाम था? डीजल कंपोनेंट वर्क DCW, ठीक है, DCW नाम था, लेकिन फिर बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया? डीजल लोको आधुनिकीकरण वर्क्स, ठीक है, DMW, so diesel loco modernisation work इसका नाम कर दिया गया, ठीक है, डीजल लोको मॉडर्नाइजेशन वर्क। उसके बाद अगर हम लोग बात करें सो इसका नाम बदल करके पटियाला locomotive वर्क्स, ठीक है, PLW कर दिया गया। कब कब किया गया ये? सो जो DCW था, पहली बात तो ये आपने देखा कि उन्नीस सौ इक्यासी में इसका क्या होता है, स्थापना होता है, तो ये आपको याद रखना है कि पटियाला locomotive वर्क्स बोले या फिर DCW बोले, ठीक है, डीजल कंपोनेंट वर्क्स, क्योंकि पहले इसका यही नाम था। सो उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना होती है, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यासी में स्थापना होती है। उसके बाद DMW कब किया गया? ये दो हज़ार तीन में किया गया, ठीक है। डीजल लोको मॉडर्नाइजेशन वर्क 2003 में इसका नाम बदल दिया गया। उसके बाद अगर हम लोग बात करें सो यहाँ पे अभी ये रिसेंट की बात है, रिसेंट का मतलब एक साल पहले की बात है। सो 28 जनवरी 28 जनवरी 2022 को 2022 को इसका नाम फिर से बदल करके पटियाला locomotive वर्क्स कर दिया गया, ठीक है। सो अब तो नाम से ही पता चल जा रहा है कि ये कहाँ पे है, लेकिन पटियाला locomotive वर्क्स का नाम कब बदला गया? सो 28 जनवरी 2022 को। इससे पहले इसका नाम था डीजल कंपोनेंट वर्क, उसके बाद यहाँ पे 2003 में डीजल लोको मॉडर्नाइजेशन वर्क की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी में होता है, राइट। अगला प्रोडक्शन यूनिट देख लेते हैं, integral coach factory. Integral coach factory जो आपका है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी स्थापना कब होती है? सो इंटीग्रल कोच फैक्ट्री स्वतंत्र भारत की सबसे शुरुआती उत्पादन इकाइयों में से एक है। इसका उद्घाटन भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर 1955 को किया था, ठीक है। इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। अगर स्वतंत्र भारत की बात करें तो सबसे शुरुआती जो उत्पादन इकाई है प्रोडक्शन यूनिट वो यही है आपका इंटीग्रल कोच फैक्ट्री। स्थापना इसकी होती है 2 अक्टूबर 1955 को, ठीक है। 2 अक्टूबर वैसे भी आपको ये याद रहेगा, ठीक है, क्योंकि पंडित जवाहरलाल नेहरू दो अक्टूबर इसको आप लोग रिलेट करके ऐसे याद कर सकते हैं, ठीक है, मतलब महात्मा गांधी के जयंती से रिलेट करके। सो 2 अक्टूबर 1955 को ये किया, राइट। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें तो जो प्रोडक्शन उत्पादन है यहाँ पे इसका, ये क्या क्या चीज़ें बनाता है। सो आईसीएफ में इन हाउस सुविधा के साथ किसी भी प्रकार को डिज़ाइन और विकसित करने की क्षमता है। हर साल उत्पादन मिश्रण में नए प्रकार जोड़े जाते हैं। आईसीएफ नए प्रकार के कोच जैसे स्वचालित, मतलब अभी जो आप देख रहे हो ड्राइवरलेस, ठीक है, इंजनलेस आप कह लो, और अन्य विशेष प्रकार के कोचों के डिज़ाइन और विकास के लिए प्रयोग जारी रखता है। अक्टूबर 2022 के दूसरे सप्ताह के दौरान आईसीएफ ने अपनी स्थापना के बाद सत्तर हज़ार प्लस कोच बनाने का गौरव हासिल किया, ठीक है। तो ये अक्टूबर 2022 का डाटा है कि सत्तर हज़ार प्लस कोच बनाने का ये गौरव हासिल किया, जो दुनिया में किसी भी यात्री कोच निर्माता के द्वारा सबसे अधिक है। और ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो वंदे भारत ट्रेन आप देखते हो वो यहीं पे बनता है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग देखेंगे जो मील के पत्थर इसके हैं कि आईसीएफ ने अपनी स्थापना के बाद गौरवशाली अड़सठ वर्ष पूरे कर लिए हैं, मतलब 2023 तक, और सत्तर हज़ार से अधिक कोच बनाए हैं, जो दुनिया में किसी भी रेल कोच निर्माता द्वारा सबसे अधिक है। आज आईसीएफ स्वचालित कोचों के निर्माण में अग्रणी है। देश में E A M U, MEMU, SPART और O H E, tower car, speak और डेमो 2018-19 में आईसीएफ ने देखिए भारत का पहला semi high speed train set बना करके एक बड़ी छलांग लगाई। वंदे भारत एक्सप्रेस, जिसे भारत के माननीय प्रधानमंत्री द्वारा नई दिल्ली से वाराणसी के लिए हरी झंडी दिखाई गई थी, वो कहाँ पे बनाई गई थी? तो आईसीएफ में बनाई गई थी, ठीक है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री में। आगे अगर हम लोग बात करें हाल की जो उपलब्धियां हैं उनके बारे में, सो आईसीएफ ने रेलवे वाहनों और घटकों के निर्माता के लिए विशिष्ट वेल्डिंग मानक के लिए प्रतिष्ठित ई एन 15085 प्रमाण पत्र भी हासिल किया था। आईसीएफ इस तरह का प्रमाण पत्र हासिल करने वाली भारतीय रेलवे की पहली प्रोडक्शन यूनिट है, ठीक है, ये पहली प्रोडक्शन यूनिट है जिसको प्रतिष्ठित ई एन 15085 प्रमाण पत्र मिला है, ठीक है। सो ये पहली यूनिट है। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें तो सर्वश्रेष्ठ प्रोडक्शन यूनिट पुरस्कार, सो ये आपका अभी हमने देखा था किसको मिला था, मतलब एक तो आपका आईसीएफ को मिला है और एक चितरंजन locomotive work सीएलडब्ल्यू को भी हमने देखा था, ठीक है। सो वर्ष 2021-22 के लिए आईसीएफ को भारतीय रेलवे पीयू के बीच सर्वश्रेष्ठ उत्पादन इकाई घोषित किया गया और इसके लिए प्रतिष्ठित सर्वश्रेष्ठ पीयू शील्ड से सम्मानित किया गया। सो इन दोनों को किया गया था, सीएलडब्ल्यू को भी और आईसीएफ, ठीक है, आईसीएफ को।
आगे हम लोग बात कर लेते हैं चौथे प्रोडक्शन यूनिट की, रेल कोच फैक्ट्री, ठीक है। रेल कोच फैक्ट्री यहाँ पे इसकी स्टेब्लिशमेंट, स्थापना कब होती है, कब स्टेब्लिश होता है? सो 1985 में स्थापित होता है रेल कोच फैक्ट्री। आरसीएफ भारतीय रेलवे की एक कोच निर्माण इकाई है। आरसीएफ ने पहले ही बड़े पैमाने पर देश के औद्योगिक परिदृश्य और विशेष रूप से भारतीय रेलवे में अपनी जगह बना ली है। कहाँ पे है ये जो रेल कोच फैक्ट्री है? सो ये आपका कपूरथला पंजाब में है, ठीक है, कपूरथला पंजाब में है। और क्या-क्या चीज़ें ये बनाती है, प्रोडक्शन इसका उत्पादन क्या है? सो मार्च 1988 में अपना पहला कोच बनाने के बाद आरसीएफ भारतीय रेलवे की सबसे बड़ी और सबसे आधुनिक कोच निर्माण इकाई बन गई है। देखिए कोच फैक्ट्री है तो ऑब्वियसली कोच बनाएगी, ठीक है। और वर्तमान में उनतालीस हज़ार से अधिक आरसीएफ निर्मित कोच हमारे देश में, देश की लंबाई और चौड़ाई में घूम रहे हैं। हर साल आरसीएफ इस बेड़े में 1500 से अधिक कोच जोड़ रहा है, जिसमें ब्रॉड गेज के लिए एसी और नॉन एसी कोच शामिल हैं, ठीक है। सो ये आपका मतलब कि अगर हम लोग बात करें अभी का, सो ये एक बहुत बड़ी, ठीक है, सबसे बड़ी और सबसे आधुनिक कोच निर्माण इकाई बनकर के ये उभरी है। और वर्तमान में उनतालीस हज़ार से अधिक आरसीएफ निर्मित कोच हमारे देश की लंबाई और चौड़ाई में घूम रहे हैं, राइट। और हर साल ये 1500 से अधिक कोचों को जोड़ रहा है, जिसमें ब्रॉड गेज के लिए एसी और नॉन एसी कोच शामिल हैं। कहाँ पे ये? कपूरथला पंजाब में। कब स्थापित होता है? सो उन्नीस सौ पचासी में, ठीक है। रेल कोच फैक्ट्री की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पचासी में। आगे देख लेते हैं रेल व्हील फैक्ट्री। तो जो रेल व्हील फैक्ट्री है यहाँ पे, इसकी स्थापना कब होती है? तो इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ तिरासी में, ठीक है। उन्नीस सौ तिरासी में यहाँ पे परीक्षण उत्पादन शुरू हुआ था, ठीक है। परीक्षण उत्पादन उन्नीस सौ तिरासी के दौरान शुरू हुआ। भारत की तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने औपचारिक रूप से 15 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी को संयंत्र चालू किया। सो इसको आप लोगों को क्या याद करना है कि उन्नीस सौ चौरासी में इसका ये स्टेब्लिश होता है, ठीक है। सो जो रेल व्हील फैक्ट्री आपका है ये कब स्टेब्लिश होता है? उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ तिरासी नहीं, इस समय पे इसका बस परीक्षण उत्पादन शुरू हुआ था, ठीक है। लेकिन जो यहाँ पे आंसर आपका होगा वो पंद्रह सितंबर, फिफ्टीन सितंबर 1984 होगा, ठीक है। और इसका कहाँ पे है ये? सो रेल व्हील फैक्ट्री, जिसे पहले व्हील और एक्सल प्लांट के नाम से जाना जाता था, ठीक है। इसको पहले क्या जाना जाता था? व्हील और प्लांट, व्हील और एक्सल प्लांट के नाम से जाना जाता था, जो कि आपका बेंगलोर कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। सो कहाँ पे है ये? बेंगलोर कर्नाटक। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें तो इससे पहले इसका क्या नाम था? व्हील और एक्सल प्लांट। अब क्या हो गया है? रेल व्हील फैक्ट्री, ठीक है। रेल व्हील फैक्ट्री कब इसका नाम बदला? सो ये भी अगर आप नोट करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि आ, कुछ भी पूछ लेता है, ठीक है। तो 15 फरवरी 2003, तो 15 फरवरी 2003 में इसका नाम बदल करके क्या कर दिया गया? रेल व्हील फैक्ट्री कर दिया गया, ठीक है। उससे पहले क्या था? उससे पहले व्हील और एक्सल प्लांट था इसका नाम। प्रोडक्शन क्या क्या करता है उत्पादन? सो भारतीय रेलवे के लिए पहियों, एक्सल और व्हील सेट की अधिकांश आवश्यकताओं को पूरा करता है, ठीक है। सो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो भारतीय रेलवे के पहियों, एक्सल और व्हील सेट की अधिकांश आवश्यकताओं को पूरा करता है ये।
अगला प्रोडक्शन यूनिट देख लेते हैं कि रेल व्हील प्लांट, जो आपका आर डब्ल्यू पी है। रेल व्हील प्लांट, ये इसका जो स्थापना हुआ था, कब इस्टेब्लिश हुआ था ये? सो रेल व्हील प्लांट की स्थापना 2004 में हुई थी, लेकिन इसका उद्घाटन 2008 में भारत के पूर्व मंत्री जो रेल मंत्री थे लालू प्रसाद यादव ने किया था, ठीक है। सो यहाँ पे भी आपको क्या बताना है, 2000, यहाँ पे 2004 बताना है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन मतलब जहाँ पे मैंने देखा, सो ये जो रेल व्हील प्लांट है इसकी स्थापना आपको बताना है 2004 में हुई थी, लेकिन जो इसका उद्घाटन हुआ था वो 2008 में हुआ था, जो कि वहाँ के आ, उस टाइम के मतलब तत्कालीन जो रेल मंत्री थे लालू प्रसाद यादव ने किया था, ठीक है, रेल व्हील प्लांट। अब लालू प्रसाद यादव ने किया था तो इसी से आप रिलेट कर सकते हो कि ये कहाँ पे है, ये आपका रेल व्हील प्लांट सारण जिले के बेला में स्थित है, जो कि बिहार में है, ठीक है। सो लालू प्रसाद से ऐसे ही आपको पता चल गया कि ये कहाँ पे है, बिहार में। मतलब इन दोनों को कनेक्ट करके याद रखिएगा कि जो रेल व्हील प्लांट है इसकी स्थापना एक तो 2004 में होती है और 2008 में इसका उद्घाटन करते हैं जो तत्कालीन रेल मंत्री थे लालू प्रसाद यादव। इस वजह से इसको आप ये भी याद हो जाएगा आपको कि लालू प्रसाद यादव कहाँ के हैं, तो बिहार के हैं। सो रेल व्हील प्लांट भी कहाँ पे है, बिहार में है, सारण जिले में है, ठीक है, सारण जिले के बेला में। अधिकतर ये बेला पूछता है जो कि बिहार में है, ठीक है। इसका जो उत्पादन है, प्रोडक्शन, क्या क्या ये करता है, सो इसकी स्थापना भारतीय रेलवे के लिए व्हील डिस्क की बढ़ती आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की गई, ठीक है, जैसा कि नाम है व्हील प्लांट। सो ये भी क्या करेगा, जो व्हील है उसी को बनाएगा। सो डिस्क की बढ़ती व्हील व्हील डिस्क की बढ़ती आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इसकी स्थापना करी गई। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो आर डब्ल्यू पी बेला को एक आठ दो हज़ार चौदह से भारतीय रेलवे की उत्पादन इकाई घोषित किया गया है, ठीक है। इससे पहले मतलब इसको प्रोडक्शन यूनिट में नहीं जोड़ा गया था, लेकिन एक आठ दो हज़ार चौदह, ठीक है, एक आठ दो हज़ार चौदह से भारतीय रेलवे, indian railway ने इसको प्रोडक्शन यूनिट घोषित कर दिया, ठीक है, प्रोडक्शन यूनिट घोषित कर दिया एक आठ दो हज़ार चौदह को। अगला देख लेते हैं कि रेलवे विद्युतीकरण के लिए केंद्रीय संगठन central organisation for railway electrification, जिसको हम लोग कोर बोलते हैं, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, कोर नाम से ही पता चल रहा है इलेक्ट्रिफिकेशन का काम करता होगा ये, ठीक है। कब स्टेब्लिश हुआ था? सो रेलवे विद्युतीकरण के लिए केंद्रीय संगठन कोर की स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में रेल मंत्रालय के तहत भारतीय रेलवे पर रे, रेलवे पटरियों के विद्युतीकरण के लिए मुख्य उद्देश्य के साथ की गई थी, ठीक है। तो जितने भी आप इलेक्ट्रिफिकेशन देख रहे हो वो कौन कर रहा है इस टाइम पे, कोर कर रहा है, ठीक है। कहाँ पे हेडक्वार्टर इसका? सो प्रयागराज उत्तर प्रदेश, ठीक है, कहाँ पे है? प्रयागराज उत्तर प्रदेश। आगे अगर हम लोग बात करें तो क्या क्या इसकी अचीवमेंट है, ये मैंने आपको कराया था और ये डाटा अभी जस्ट रिसेंट का है, सो इसको आप लोग जरूर ध्यान दीजिएगा कि भारतीय रेलवे ने एक अप्रैल 2023 तक अट्ठावन हज़ार आठ सौ बारह route kilometre R K M route kilometre का विद्युतीकरण कर दिया था, जो भारतीय रेलवे के कुल ब्रॉड गेज नेटवर्क का कितना है, नब्बे परसेंट है, ठीक है। सो नब्बे परसेंट अब तक हो चुका है। और वहीं पे गोल अगर हम लोग बात करें, इसका जो लक्ष्य है कि केंद्रीय रेलवे विद्युतीकरण संगठन जो आपका कोर है, इसने अन्य संगठनों के साथ मिल करके दिसंबर 2023 तक भारतीय रेलवे के पूरे ब्रॉड गेज नेटवर्क मार्गों को विद्युतीकरण करने की योजना बनाई है। सो ये भी आपसे पूछ सकता है कि कब तक पूरा जो ब्रॉड गेज है वो इलेक्ट्रीफाई हो जाएगा। सो ये 2000 दिसंबर 2023 तक, ठीक है, ये आपको याद रखना है दिसंबर 2023 तक। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें तो टोटल अभी तक का जो डाटा है अप्रैल 2023 तक का, वो 90 परसेंट अब तक इलेक्ट्रिफिकेशन पूरा हो चुका है। टोटल ब्रॉड गेज की देखिए यहाँ पे एक डाटा मिल गया कि जो टोटल ब्रॉड गेज आपका बीजी है उसका जो रूट लेंथ है, ठीक है, तो वो कितना है, पैंसठ हज़ार तीन सौ, ठीक है, पैंसठ हज़ार तीन सौ, ये आपको याद रखना है, पैंसठ हज़ार तीन सौ टोटल इंडिया की अगर हम लोग बात करें तो ब्रॉड गेज की जो लेंथ है पैंसठ हज़ार तीन सौ, और वहीं पे अगर हम लोग बात करें तो इसका नब्बे परसेंट मतलब अट्ठावन हज़ार आठ सौ बारह रूट किलोमीटर अब तक इलेक्ट्रीफाई हो चुका है, राइट। और यहाँ पे देखिए कहीं पे भी इसका जो टोटल रूट लेंथ है वो दिखाया नहीं गया है, बस ऐसे ही अड़सठ हज़ार कुछ मैंने पहले ही आपको बताया था, ठीक है, कि अड़सठ हज़ार तीन, ठीक है, अड़सठ हज़ार के करीब आप लोग मतलब इसको याद रखिए, अड़सठ हज़ार के करीब इसका रूट लेंथ है टोटल अगर हम लोग बात करें indian railway का, ठीक है, लेकिन इसका कहीं भी ऑफिशियल बताया नहीं गया है, राइट। अगला प्रोडक्शन यूनिट देख लेते हैं कि बनारस लोकोमोटिव वर्क्स, ठीक है, बनारस लोकोमोटिव वर्क्स जैसा कि नाम से ही पता चल गया कहाँ पे है ये, बनारस, ठीक है, वाराणसी। कब इसकी स्थापना होती है, तो ये स्टेब्लिश होता है आपका, देखिए यहाँ पे डीएलडब्ल्यू डीजल लोकोमोटिव वर्क्स की आधारशिला 23 अप्रैल 1956 को भारत के पहले राष्ट्रपति स्वर्गीय राजेंद्र प्रसाद ने रखी और अगस्त 1961 को बनारस लोकोमोटिव वर्क्स की स्थापना डीएलडब्ल्यू के रूप में हुई। सो इससे पहले इसका क्या नाम था, डीएलडब्ल्यू, बाद में इसको बदल करके बनारस लोकोमोटिव वर्क्स कर दिया गया, ठीक है। सो बनारस लोकोमोटिव वर्क्स क्यों किया गया, सो देखिए यहाँ पे बनारस लोकोमोटिव वर्क्स यानी कि बीएलडब्ल्यू के पूर्व में डीजल लोकोमोटिव वर्क्स डीएलडब्ल्यू के नाम से जाना जाता था। यह भारतीय रेलवे की एक लोकोमोटिव उत्पादन इकाई है। डीएलडब्ल्यू ने मार्च 2019 में डीजल लोकोमोटिव का निर्माण बंद कर दिया, ठीक है, क्योंकि डिमांड नहीं थी इसकी, इस वजह से फिर अक्टूबर, देखिए अक्टूबर 2020 आपको ये याद रखना है कि इसका नाम बदल करके बनारस लोकोमोटिव वर्क्स बीएलडब्ल्यू कर दिया गया, ठीक है, ये मैंने कराया है। तो अक्टूबर 2020 आपको ये याद रखना है कि इसका नाम बदल करके बनारस लोकोमोटिव वर्क्स बीएलडब्ल्यू कर दिया गया, राइट। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसकी उत्पादन और उपलब्धियाँ, ये भी मैंने क्वेश्चन में कराया है कि ऑब्वियसली जो इसका नाम है लोकोमोटिव, तो आपका यहाँ पे ये भी लोकोमोटिव ही बनाएगा। सो बनारस लोकोमोटिव वर्क्स ने लगातार भारतीय रेलवे की सर्वश्रेष्ठ उत्पादन इकाई शील्ड 2015-16, 2016-17 और 2017-18 ये जीती, ठीक है। जबकि मैंने आपको वही बताया कि 2019-20 का कौन जीता था, सो आईसीएफ, ठीक है, और सीएलडब्ल्यू, आईसीएफ और सीएलडब्ल्यू जो थे ये आपके 2019-20 के ये सर्वश्रेष्ठ उत्पादन इकाई शील्ड जीता था, लेकिन उसके पहले बनारस लोकोमोटिव जो था मतलब डीएलडब्ल्यू ये जीता था, राइट। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मार्च 2018 में इसने सफलतापूर्वक दो पुराने एल्को डीजल लोको W D G three A को electric loco W A G C three W A G ten में परिवर्तित करके इतिहास रच दिया, ठीक है। सो ये आपका है W D G three A जिस पे ये खड़े होकर के मुस्कुरा रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरे वर्ल्ड में ऐसा पहली बार हुआ है कि ये डीजल लोकोमोटिव को इन्होंने किस में कन्वर्ट कर दिया है, इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका डीजल लोकोमोटिव है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये आपका W D G C three है, ठीक है। यहाँ पे W D G C three यहाँ पे लिखा है आपका W A G ten. So इसमें इनको कन्वर्ट करके इन्होंने इतिहास रचा है। ये पूरे वर्ल्ड में पहली बार ऐसा हुआ है जो कि बनारस लोकोमोटिव वर्क्स ने करके दिखाया है। तो ये 2018 में किया था, ठीक है। सो इसको आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट हो सकता है।
तो ये आपका रहा Banaras locomotive works, right. So यहाँ तक आपका पूरा हो जाता है, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक और यहाँ पे रखना भूल गया था मैं, ठीक है। आपका रेल कोच फैक्ट्री जो राय बरेली राय बरेली है, ठीक है, लेकिन उसका नाम बदल गया है, ठीक है, modern coach factory, modern coach factory इस नाम से भी अगर आपको पूछे, ठीक है, मॉडर्न कोच फैक्ट्री, ठीक है। तो ये बस आप लोग सिंपली ऐसे याद रखिए कि जो मॉडर्न कोच फैक्ट्री है इसका पहले पुराना नाम क्या था, रेल कोच फैक्ट्री, ठीक है। अब चूंकि रेल कोच फैक्ट्री अगर आप इसका नाम रख दोगे, ठीक है, अगर आप इसका नाम rail coach factory, rail coach factory, तो दो दो हो जाएंगे आपके, ठीक है। रेल कोच फैक्ट्री का आपने अभी कपूरथला वाला देखा और एक ये रेल कोच फैक्ट्री, इससे पहले इसका यही नाम था जो मॉडर्न कोच फैक्ट्री है। ये है कहाँ पे, तो ये आपका है रायबरेली में, ठीक है। कहाँ पे है ये, रायबरेली, स्पेलिंग वगैरह देख लीजिएगा, रायबरेली में है ये। और वहीं पे अगर हम लोग बात करें इसकी स्थापना कब हुई थी, इसकी स्थापना होती है 2012 में, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को याद रखना है 2012 में इसकी स्थापना होती है, स्थापना होती है। और इसका जो आधारशिला था ये तो 2007 में ही रख दिया गया था, 2007 में ही, जब सोनिया गांधी आ, क्या थी, सोनिया गांधी मतलब सत्ता में थी, ठीक है, उसी टाइम पे ये रख दिया गया था 2007 में ही। इसकी जब स्थापना हुई वो 2012 में हुई, क्योंकि चूँकि ये यूपी में पड़ता है और यूपी में बहुजन समाजवादी समाजवादी जो पार्टी है उसकी सरकार आ गई थी। और यहाँ पे कुछ पता नहीं क्या क्या हुआ था, पता नहीं क्या क्या घटनाएं हुई कि ये बंद हो गया था इसका निर्माण कार्य। फिर से ये जाकर के 2008 में ये बनना शुरू हुआ और बनते बनते 2012 में इसकी स्थापना होती है, ठीक है। सो अगर पूछे आपका जो मॉडर्न कोच फैक्ट्री है, ठीक है, मॉडर्न कोच फैक्ट्री, इसकी स्थापना कहाँ कब हुई थी, तो 2012 में हुई थी। और ये है कहाँ पे, तो रायबरेली में है। ये आपको बस याद रखना है इतना, ठीक है, बस इतना से बात। सो ये आपके कुछ आपके क्या रहे, प्रोडक्शन यूनिट रहे, ठीक है, प्रोडक्शन यूनिट। सो आपको इनको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे मैंने काफ़ी सारी चीज़ें इनसे रिलेटेड भी बताई, राइट। सो I hope कि आपको ये पसंद आया होगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, tata and bye bye.